Friends, good morning, welcome back to Hindi class. दोस्तों, मैं अंकिता परमार आपके समक्ष फिर से एक बार हाजिर हूँ। आज हम इकाई नंबर आठ भरत मिलाप भाग एक का अभ्यास करेंगे, जिसका साहित्य प्रकार है एकांकी। एकांकी को नाटक के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। दोस्तों, आपसे प्रश्न पूछूंगी। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में कौन-कौन से दो महाकाव्य है बताइए? दो महाकाव्य है, वेरी गुड। पहला है रामायण और दूसरा है महाभारत। तो दोस्तों, रामायण की रचना किसने की थी? वेरी गुड, वाल्मीकि ने की थी। महर्षि वाल्मीकि ने रामायण की रचना की थी, जो काव्य के रूप में प्रस्तुत है। दोस्तों, रामायण में भगवान श्री राम के बारे में है। आप भगवान श्री राम को तो जानते ही हैं। अयोध्या के राजा दशरथ के सबसे बड़े पुत्र थे श्री राम। दशरथ राजा की तीन रानियां थी। कौन कौन सी रानियां थी? तो कौन कौन सी थी? सबसे पहली कौशल्या, दूसरी कैकेयी और तीसरी सुमित्रा थी। दशरथ राजा के चार पुत्र थे। कौन कौन से चार पुत्र थे दोस्तों? राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, ये चार पुत्र थे। भगवान राम की माता का नाम क्या था? कौशल्या थी। उनकी माता कौशल्या थी। लक्ष्मण की माता का नाम क्या था? तो सुमित्रा नंदन, सुमित्रा के पुत्र थे लक्ष्मण और कैकेयी के पुत्र थे भरत और शत्रुघ्न। तो दोस्तों, आप लोगों ने रामायण तो पढ़ी होगी, आप लोगों ने टेलीविजन पर रामायण को देखा ही है, देखा है ना कि भगवान श्री राम चौदह साल के लिए वनवास जाते हैं। कैकेयी का वचन का पालन करने के लिए कैकेयी ने दशरथ राजा से वरदान मांगा था कि उनके बेटे भरत को राजगादी मिले और श्री राम को चौदह साल का वनवास प्राप्त हो। माता पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए, उनके वचन को रखने के लिए श्री राम, सीता और लक्ष्मण तीनों कहाँ गए थे? वन में गए थे। कितने साल के लिए गए थे? चौदह साल के लिए गए थे दोस्तों। और वहां रावण ने सीता का हरण किया और उन्हें कहाँ ले गए? लंका में ले गए।
और राम और रावण का युद्ध हुआ। इसके बीच में कई ऐसे पात्र आए, जैसे कि हनुमान जी आए, विभीषण, जटायु, कई सारे पात्र इसमें हैं। राम और रावण का युद्ध हुआ, जिसमें राम की विजय हुई और सीता माता को लेकर श्री राम लक्ष्मण कहाँ गए? वापिस अयोध्या में गए। और जिस दिन वे अयोध्या में गए थे, वहाँ प्रजाजनों ने दिवाली की तरह उत्सव मनाया था और तभी से दिवाली का त्योहार मनाते हैं। सारे नगर को दियों से जलाया गया था। उनकी खुशी में, उनके आनंद में लोग उत्सव मना रहे थे और तभी से हम दीपावली का त्योहार मनाते हैं। इस इकाई में भरत मिलाप, आज हम भरत मिलाप नामक इकाई का अभ्यास करेंगे, जिसमें श्री राम को मनाने के लिए भरत वन में जाते हैं और नगरजनों को साथ में लेकर जाते हैं। मगर श्री राम क्या कहते हैं नगरजनों से कि जब तक मैं वनवास खत्म करके वापस ना लौटूं तब तक तुम भरत को अपना राजा समझो। रघुकुल की रीत है। रघुकुल की रीत क्या है? तो रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। प्राण चला जाएगा मगर एक बार जो वचन दे दिया उस वचन का पालन वे अवश्य ही करेंगे। और यही वचन का पालन करने के लिए श्री राम कहाँ गए थे? वन में गए थे। चौदह साल अपने माता पिता की आज्ञा का, वचन का पालन करने के लिए वे वनवास गए थे। तो अपने कर्तव्य को किस प्रकार पालन किया जाता है, किस प्रकार निभाते हैं, यह इस इकाई में हम आज समझने वाले हैं। ओके दोस्तों,
इकाई नंबर आठ, भरत मिलाप इकाई की शुरुआत करते हैं। माता पिता की आज्ञा का पालन करने हेतु राम वन में गए। उनके साथ सीता भी गई। भरत को इस बात का पता चलने पर वे अयोध्या के सिंहासन पर नहीं बैठे, अपितु यानी कि परंतु सिंहासन पर राम की खड़ाऊ रखकर उन्होंने सेवक की भांति राजकाज किया। राजकाज यानी कि राज्य का कामकाज किया। इसलिए कहा है, भाई हो तो भरत जैसा। दोस्तों माता पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए राम, लक्ष्मण और सीता कहाँ गए थे? वन में गए थे। तो यहाँ पे भरत जो है वो राम को मनाने के लिए वन में जाते हैं, उन्हें वापस अयोध्या लाने के लिए। तो यहाँ दृश्य नंबर एक और दो के माध्यम से हम सीखेंगे।
वन का एक भाग। कुटिया के बाहर, कुटिया यानी कि झोपड़ी, झोपड़ी के बाहर राम और सीता बैठे हुए हैं। कौन बैठा है? राम और सीता। पास ही धनुष बाण लिए लक्ष्मण खड़े हैं। पास में क्या लिए लक्ष्मण खड़े हैं? तो उनके पास धनुष बाण है। आप चित्र में देख सकते हो राम, सीता और लक्ष्मण है और राम और लक्ष्मण के हाथों में धनुष बाण है। दृश्य एक, राम, भाई लक्ष्मण जरा देखो तो यह आवाज़ कहाँ से आ रही है? लक्ष्मण इधर उधर देखकर, प्रभु सामने से कुछ लोग आते दिखाई दे रहे हैं। राम कहते हैं, कौन लोग हैं, जरा ध्यान से देखो। लक्ष्मण कहते हैं ध्यान से देखकर, अरे यह तो भरत है, साथ ही बहुत से लोग हैं, हमें सावधान हो जाना चाहिए। यहाँ सावधान हो जाना मुहावरा है, जिसका अर्थ है चौकन्ना हो जाना। शायद वे लोग लड़ने के लिए आ रहे हैं। राम कहते हैं हंसते हुए, भाई लक्ष्मण तुम तो बिना बात शक करने लगते हो। शक यानी शंका। इतने वर्ष साथ रहकर भी भरत को नहीं पहचाना। लक्ष्मण कहते हैं उत्तेजित होकर, उत्तेजित यानी कि आवेश में, क्रोध में आकर, उत्तेजित यानी गुस्से में आकर, पहचाना क्यों नहीं? उसी माँ का तो बेटा है जिसने वनवास दिलाया। लक्ष्मण कहते हैं कि हाँ पहचानता हूँ, उसी का ही बेटा है जिसने हमें यहाँ वनवास को दिलाया है, वनवास भेजा है। सीता कहती है, इसमें बेचारे भरत का क्या दोष, उसमें भरत की क्या गलती है? लक्ष्मण कहते हैं लीजिए सब लोग इधर ही आ रहे हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि लो सभी लोग यहीं पे आ रहे हैं। यहाँ दृश्य एक समाप्त होता है। अब हम दृश्य दो की ओर आगे बढ़ेंगे। दृश्य दो, भरत दौड़ते हुए कुटिया के निकट आते हैं। कुटिया यानी झोपड़ी, निकट यानी समीप, पास। भरत राम को देखकर दौड़ते हुए उनके पास आते हैं। उनकी आंखों में से आंसू बह रहे हैं। उनकी आंखों में से क्या बह रहे हैं? आंसू बह रहे हैं। वे राम के चरणों में पड़ते हैं। वे राम के पाँव में पड़ जाते हैं, पैरों में पड़ जाते हैं। राम भरत को उठाकर गले लगा लेते हैं। राम भरत को उठाते हैं और गले लगा लेते हैं। गले लगाना यानी कि प्यार से मिलना।
विद्यार्थी मित्रों, आप चित्र में देख सकते हो कि किस प्रकार भरत उनके पैरों में पड़ गए हैं और राम भगवान उन्हें गले लगा रहे हैं और उनकी आंखों में से आंसू बह रहे हैं। अपने भाई को देखकर वे गदगद हो गए। भरत कहते हैं रोते हुए, वह रो रहे हैं, मुझे क्षमा कीजिए प्रभु, मुझे माफ़ कर दीजिए। आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं, मेरा कोई भी ऐसा हाथ नहीं है। आप मुझसे बड़े हैं, आप ही को राजा बनना चाहिए। मैं आपको लेने आया हूँ, आप सब अयोध्या चलिए। इन नगरवासियों की भी यही इच्छा है, निराश न कीजिए प्रभु। देखो भरत राम से क्या कहते हैं कि आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई भी हाथ नहीं है और आप ही राजा हैं और आप ही राजा बनने चाहिए, इसीलिए मैं ये नगरवासियों के साथ आपको अयोध्या लेने आया हूँ। आप सभी कहाँ चलिए? अयोध्या वापिस चलिए। राम कहते हैं, भाई भरत, मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन्न हूँ, बहुत ही खुश हूँ तुम्हारा प्रेम देखकर, किंतु मैं माता पिता की आज्ञा का पालन करने हेतु वन में आया हूँ। राम ने क्या कहा कि वे माता पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए वन में आए हैं। वनवास पूरा करके ही लौटूंगा और मैंने ठान लिया है कि मैं वनवास को पूरा करके ही अयोध्या लौटूंगा। एक नागरिक कहते हैं, नहीं प्रभु, आपको हमारे साथ चलना ही होगा। आपके बिना प्रजा दुखी है, प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है। देखो यहाँ एक नागरिक है जो कहते हैं कि नहीं नहीं प्रभु, आपको तो हमारे साथ चलना ही होगा, आपके बिना हम प्रजाजन सभी दुखी है और राजा का कर्तव्य यही है कि प्रजा को सुखी रखना। राम कहते हैं, नगरजनों, इस समय माता पिता की आज्ञा का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्तव्य है। भरत मेरा भाई है, जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक भाई भरत आप सबके सुख दुख का ध्यान रखेगा। आप उसे राजा माने, यह मेरा आदेश है। आदेश यानी आज्ञा, हुक्म है। विद्यार्थी मित्रों, राम ने नगरजनों से क्या कहा? तो नगरजनों से कहा कि जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक भाई भरत को ही आप राजा समझे और वही आपके सुख दुख का ध्यान रखेगा, यह मेरा आदेश है। भरत कहते हैं कुछ सोचकर, अच्छा प्रभु, जैसी आपकी आज्ञा, पर मेरी एक विनती है, उसे स्वीकार करे। भरत कहते हैं कि ठीक है प्रभु, आपकी जैसी आज्ञा, हुक्म, मगर मेरी एक विनती है, एक प्रार्थना है जो आप स्वीकार करें। राम कहते हैं, बोलो क्या चाहते हो? राम कहते हैं कि बताओ क्या चाहते हो तुम?
भरत कहते हैं, मुझे आप अपने पाँव की खड़ाऊ दे दे। खड़ाऊ यानी कि लकड़ी की बनी हुई पादुका। भरत कहते हैं, मुझे आपके पाँव की यानी कि पैरों की पादुका दे दीजिए। राम कहते हैं, खड़ाऊ, खड़ाऊ का क्या करोगे, क्या करोगे खड़ाऊ का? भरत कहते हैं, इन्हें सिंहासन पर रखकर आपके लौटने तक सेवक की तरह राजकाज करूंगा। क्या कहा भरत ने कि खड़ाऊ को सिंहासन पर रखेंगे और आप जब तक न आए तब तक वह क्या करेंगे, राज्य का कामकाज करेंगे। भरत का प्रेम देखकर राम, सीता और लक्ष्मण गदगद हो जाते हैं। गदगद हो जाना यह एक मुहावरा है, यानी कि पुलकित हो जाना, आनंदित हो जाना। रामचंद्र आगे बढ़कर भरत को गले लगाते हैं। रामचंद्र ने क्या किया, भरत को गले लगाया, आलिंगन दिया। खड़ाऊ लेकर भरत तथा नगरजन राम और भरत की जय बोलते हुए विदा होते हैं। देखो, भरत यहाँ राम की खड़ाऊ लेकर अयोध्या वासियों के साथ विदा लेते हैं। चित्र में आप लोग देख सकते हो कि किस प्रकार भरत श्री राम की खड़ाऊ लेते हैं और खड़ाऊ को लेकर वे नगरवासियों के साथ अयोध्या की ओर वापस जाते हैं। राम अयोध्या वापस नहीं गए और भरत और नगरवासी श्री राम के खड़ाऊ लेकर अयोध्या की ओर चल पड़े। विद्यार्थी मित्रों, अब हम इस इकाई में आने वाले शब्दार्थ और मुहावरे की चर्चा करेंगे। शब्दार्थ: कुटिया, झोपड़ी, शायद, कदाचित, शक, शंका, निकट, नजदीक, चरण, पैर, दोष, अपराध, कर्तव्य, फर्ज, आदेश, हुक्म, आज्ञा, खड़ाऊ, लकड़ी की बनी पादुका। मुहावरे: उत्तेजित होना, गुस्सा होना, गले लगाना, प्यार से मिलना, गदगद होना, पुलकित होना, आनंदित होना।
विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों ने इकाई नंबर आठ भरत मिलाप भाग एक का अभ्यास किया। मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को भाग एक में संपूर्ण समझ आ गई होगी। आप लोगों ने इस इकाई के शब्दार्थ और मुहावरे के भी चर्चा की। आप लोगों को संपूर्ण समझ आ गई होगी। नए वीडियो में अभ्यास के प्रश्न की हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।